Hello friend, welcome to Vajirao Reddy institute. Today analysis के आज के अंक में हम 6 मार्च 2024 के प्रमुख समाचारों को देखते हैं। आज के अगर हम प्रमुख समाचार या इंपॉर्टेंट न्यूज़ में देखें तो तीन मुद्दे हैं, जिसमें पहला है मीथेनसैट, मीथेन सैटेलाइट या मीथेनसैट के नाम से है। ये मीथेन के उत्सर्जन को नापने के लिए एक सैटेलाइट छोड़ा गया है कैलिफोर्निया से, जो है फाल्कन रॉकेट, स्पेस एक्स के फाल्कन रॉकेट से, फाल्कन 9 से, और ये 4 मार्च को छोड़ा गया है और अपनी कक्षा में स्थापित हो गया है पृथ्वी के 580 किलोमीटर दूरी पर। तो हम समझेंगे कि मीथेनसैट क्या है, सैटेलाइट क्या है, उसकी क्या विशेषताएं हैं, उसका क्या महत्व है, और महत्व के दौरान हम समझेंगे कि जो मीथेन उत्सर्जन कैसे पृथ्वी के लिए नुकसानदायक है, क्योंकि उसी को ट्रैक करने के लिए मीथेनसैट के नाम से ये सैटेलाइट छोड़ा गया है। ठीक है, जहाँ तक दूसरा समाचार है या दूसरा न्यूज है, यह द Hindu में साइंस वाले में पोर्शन में था कि जो artificial intelligence हम लोग बहुत नाम सुनते हैं, और इस बार की यानी फरवरी मार्च की तो योजना भी रही है artificial intelligence पे, उसको नहीं आप लोग ने देखा होगा तो जाके देख लीजिएगा, उसमें काफ़ी डिटेल में पढ़ाया बताया गया है। और उसमें artificial intelligence को आने वाले समय में ज़्यादातर समस्याओं का हल माना जा रहा है हमारी, जैसे कि पर्यावरण, ट्रैफिक, बहुत सारी चीज़ों का। लेकिन इस लेख में जिसने लिखा है उन्होंने बताया है, जो लेखक हैं, कि जो artificial intelligence है उसका जो है भले पर्यावरण में उपयोग किया जा सकता है, लेकिन artificial intelligence खुद भी जो है उसका कार्बन फुटप्रिंट बहुत ज़्यादा है, यानी कि उसके द्वारा कार्बन उत्सर्जन बहुत ज़्यादा किया जा रहा है, खासतौर से उसके ट्रेनिंग के दौरान। ठीक है, जैसे कि उदाहरण भी इन्होंने दिया कि जीपीटी जो 3.0 हम यूज करते हैं उसमें भी काफ़ी मात्रा में कार्बन डाई उत्सर्जन जो है, ऑक्साइड का उत्सर्जन हुआ है। ठीक है, तो वो बताते हैं और उसको कैसे दूर किया जाए उसको लेकर वो प्रौद्योगिकी भी बताते हैं, उनके तरह दो प्रौद्योगिकियों के बारे में बताते हैं। ठीक है, तो हम इन तीनों मुद्दों को एक एक करके समझने की कोशिश करते हैं। तीसरा समाचार है पंजाब और हिमाचल के बीच में विवादित शानन जल विद्युत परियोजना। ठीक है, अब इसको भी हम देखेंगे कि क्या मुद्दा है और क्यों चर्चा में है ये। ठीक है, चलिए पहला देखते हैं मीथेनसैट।
MethaneSAT एक मीथेन के मीथेन गैस को वातावरण या वायुमंडल में ट्रैक करने के लिए और उसके स्रोत का पता लगाने के लिए ये उपग्रह है। पहले भी और मीथेन को ट्रैक करने के लिए उपग्रह है, लेकिन ये जो उपग्रह है यह बड़े पैमाने पे जो है मीथेन के स्रोतों को और मीथेन हॉट हॉट स्पॉट यानी जहाँ पे किसी क्षेत्र विशेष में ढेर सारा मीथेन हो उसको ट्रैक करने के लिए ये महत्वपूर्ण है। और इससे प्राप्त डेटा सभी के लिए उपलब्ध होगा। गूगल चूंकि इसमें जुड़ा हुआ है गूगल क्लाउड के तहत, जिससे प्राप्त डेटा जो है आम लोग या सभी को उपलब्ध, आसानी से उपलब्ध होगा, जिसको जान के लोग समझ जान पाएंगे कि जो मीथेन उत्सर्जन को लेकर प्रयास हो रहा है वो सही हो रहा है या नहीं हो रहा है। ठीक है, इसे 580 किलोमीटर पृथ्वी के कक्षा में छोड़ा गया है और यह एक नॉन गवर्नमेंटल प्रयास है जिसमें कई सारे सरकारी और गैर सरकारी संस्था दोनों जुड़े हुए हैं। और इसको 4 मार्च को कैलिफोर्निया से फाल्कन 9 रॉकेट स्पेसएक्स का जो है उसके तहत जो है इससे छोड़ा गया है। ठीक है, तो आइए एक इस करके इसको समझते हैं और इस मुद्दे को जानते हैं। चर्चा में क्यों है? क्योंकि MethaneSAT को जो एक मीथेन-ट्रैकिंग उपग्रह है 4 मार्च को कैलिफोर्निया से स्पेसएक्स के फाल्कन 9 जो रॉकेट है उसके द्वारा लॉन्च किया गया है और ये अपने जो है कक्षा में स्थापित हो गया है। और ये उपग्रह MethaneSAT मीथेन की पहचान और निर्धारित करने वाला पहला उपग्रह अंतरिक्ष नहीं है, बल्कि लेकिन ये अप, अपने पूर्ववर्तियों के तुलना में अधिक विवरण प्रदान करेगा। बताएंगे कैसे करेगा। और इसका दृश्य क्षेत्र यानी जितना दूरी कवर करेगा वह भी अधिक व्यापक होगा, यानी जो इसके पहले के उपग्रह है उससे ज्यादा ये अधिक विवरण प्रदान करेगा, अधिक गहराई से विवरण सटीकता से प्रदान करेगा, ज्यादा क्षेत्रों को कवर करेगा और उसका एरिया भी बहुत ज्यादा है, उसको दृश्य एरिया भी बहुत ज्यादा है। और यह देखा जाए तो पृथ्वी की रोज 15 चक्कर पृथ्वी की परिक्रमा करेगा पृथ्वी से 580 किलोमीटर दूरी पर। और इससे MethaneSAT से नीति निर्माताओं को मीथेन गैस के हॉट स्पॉट को इंगित करने और उद्योग रिपोर्ट को स्वतंत्र रूप से सत्यापित करने में मदद करने के लिए डिजाइन किया गया। और सबसे खास बात यही है कि ये आम लोगों के लिए भी इसके डेटा उपलब्ध रहेंगे, हम आप जाके देख सकते हैं, जिससे हम जान पाएंगे कि जो मीथेन उत्सर्जन को लेकर जो प्रयास चल रहा है वो सही भी है या बस ऐसी ही हवा हवाई है। यानी कि मीथेन से जुड़ी हुई, जो उत्सर्जन से जुड़ी हुई रियल टाइम या एक्चुअल डेटा, यानी एक उपग्रह आधारित एक उपग्रह है जो मीथेन को बड़े पैमाने पर अधिक गहराई से अध्ययन करेगा और साथ ही उसके डेटा को ओपन सोर्स कर देगा कि आम लोग, आम दुनिया भी जान सके, किसी विशेष संस्था या किसी विशेष उसके ना रह सके, आम सभी लोग जान सकें। ऐसे में मीथेन को उत्सर्जन को रोकने का प्रयास इससे किया जा सकता है या जो मीथेन उत्सर्जक हैं उन पर दबाव बनेगा, क्योंकि अब उनकी रिपोर्ट कार्ड, यानी आप सोचिए कि आप एग्जाम देते हो और आपका रिपोर्ट कार्ड सिर्फ आपको जाए, लेकिन अगर आपका रिपोर्ट कार्ड सभी को उपलब्ध हो जाए तो थोड़ा सा आपको काम बेहतर करना पड़ता है, नहीं आपके आस पड़ोस साथी संगाती भी जान जाते हैं। तो वही है कि ये अधिक गहराई से जानकारी करेगा और जो है इसको कह सकते हो कि ज़्यादा बड़े पैमाने पर करेगा और जो इसकी रिपोर्ट होगी वह भी सभी के लिए उपलब्ध होने के कारण, ओपन एक्सेस होने के कारण, इससे जो है उसको रोकने में, मीथेन उत्सर्जन को रोकने में मदद मिलेगी। ठीक है, थोड़ा सा मीथेनसैट उपग्रह के बारे में जान ले तो यह उपग्रह जो है एक मीथेनसैट एक गैर लाभकारी पर्यावरण समूह है। इसका पहला उपग्रह है जिसमें ईडीएफ है, अमेरिका का ईडीएफ है, न्यूजीलैंड की अंतरिक्ष एजेंसी है, हार्वर्ड विश्वविद्यालय है, एयरफोर्स का जो है उससे जुड़ी एक संस्था है और गूगल भी है। ठीक है, इसके साझेदारी में 88 मिलियन डॉलर से भी विकसित किया गया है और इसका आकार बहुत बड़ा नहीं है, इसका आकार वॉशिंग मशीन के आकार का ही है, लेकिन ये काम बहुत बढ़िया करने में सक्षम है। और इसमें जो है गूगल जो है उपग्रह के डेटा को संसाधित करने के लिए मीथेनसैट टीम को क्लाउड कंप्यूटिंग सेवाएं भी प्रदान करेगा। ठीक है, तो ये इसकी है। और इसे जो छोड़ा गया है वो जमीन से 580 किलोमीटर ऊंचर ऊपर अपनी कक्षा में पृथ्वी का दिन में ये 15 बार चक्कर लगाते हुए दुनिया भर में 300 लक्ष्यों से मीथेन रिसाव के बारे में डेटा उपलब्ध करेगा। यानी 500 किलोमीटर, 580 किलोमीटर ऊपर से दुनिया भर के 300 जो जहां से मीथेन निष्कर्षित होने के जो लक्ष्य हैं, उनसे निकलने वाला मीथेन का उत्सर्जन का लक्ष्य है, उस पे ये फोकस रहेगा और लगातार 15 चक्कर लगाएगा। तो आप समझ सकते हैं हर एक डेढ़ घंटे पे तो कहीं ना कहीं ये पूरा अपना चक्कर लगाता रहेगा। और इसका जो डेटा है वो जो इसका किया जाएगा वो वास्तविक समय में, रियल टाइम में, मुफ्त में सार्वजनिक किया जाएगा। इसकी सबसे खास बात है कि इसका डेटा रियल टाइम में रहेगा, फ्री में रहेगा और सभी के लिए उपलब्ध रहेगा, जिससे इसके हितधारकों और नियामकों को मीथेन उत्सर्जन को कम करने के लिए कार्रवाई करने के लिए मजबूर होना पड़ेगा या अनुमति मिलती रहेगी। ये इसके जो है उपग्रह की जो है कह सकते हैं ये उपग्रह है। ठीक है, अब जो मीथेन गैस उत्सर्जन ट्रैक करने और मापने की जरूरत क्यों है, तो देखिए मीथेन गैस एक नेचुरल गैस होता है, नेचुरल गैस का एक कंपोनेंट होता है और नेचुरल गैस का कंपोनेंट, नेचुरल गैस तो हम चलाते भी हैं, उसके साथ साथ ये एक प्रमुख ग्रीन हाउस गैस भी होता है। आ, अगर ओवरऑल जो ग्रीन हाउस इफेक्ट है या ग्लोबल वार्मिंग है उसके प्रभाव के दृष्टि से देखा जाए तो कार्बन डाइऑक्साइड के बाद मीथेन दूसरे स्थान पे है। लेकिन अगर उसकी प्रभावशीलता के बारे में देखा जाए कि कितना है, तो ये कार्बन डाइऑक्साइड से 80 गुना ज्यादा क्षमता रखती है ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट की।
हालांकि चूंकि कार्बन डाइऑक्साइड मात्रा में ज्यादा निकलती है और लंबे समय तक रहती है, इसलिए कार्बन डाइऑक्साइड की ग्रीन हाउस गैस का इफेक्ट का प्रभाव ज्यादा है। लेकिन मीथेन दूसरे स्थान पे क्यों आती है? क्योंकि कम मात्रा में होने के बावजूद भी इसकी जो है ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट की जो प्रभावशीलता है, यानी जो उनकी उस क्षमता है ग्रीन हाउस इफेक्ट करने की, वह कार्बन डाइऑक्साइड से लगभग 80 गुना है। ठीक है, तो ऐसे में कम मात्रा में होने के बावजूद भी इसका जो है ग्रीन हाउस जो है ग्रीन हाउस इफेक्ट या ग्लोबल वार्मिंग में इसका प्रभाव काफी ज्यादा है। ठीक है, और अगर देखा जाए तो संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम बताता है कि कार्बन डाइऑक्साइड की तुलना में मीथेन 80 गुना अधिक शक्तिशाली ग्रीन हाउस प्रभाव दिखाता है और यह कार्बन डाइऑक्साइड के बाद ग्लोबल वार्मिंग दूसरा सबसे बड़ा योगदान करता है। और यह कहां से निकलता है? दुनिया भर में बिजली संयंत्रों, कारखानों, औद्योगिक गतिविधियों के दौरान जलाया जाता है। और मीथेन का एक प्रमुख स्रोत कृषि क्षेत्र भी है। समझ, कृषि क्षेत्र में भी मीथेन एक प्रमुख, कृषि क्षेत्र में मीथेन का एक प्रमुख उत्सर्जक है। खास तौर से जो हम धान की खेती करते हैं उसमें जो है ना, जो पानी भरे खेत में जब हम आर्टिफि-, जो आर्टिफिशियल नाइट्रोजन प्रयोग करते हैं तो वो उससे मीथेन बहुत बड़े पैमाने पर निकलता है। इसीलिए भारत और चीन जैसे जो चावल उत्पादक देश हैं उनके, उन, वो प्रमुख मीथेन उत्सर्जक भी हैं उनके कृषि को लेकर। ठीक है, तो ये भी एक पहलू को याद रखने की जरूरत है। बाकी जो मेन है वो बिजली संयंत्र, कारखान, कारखाने या पेट्रोलियम जो पाइपलाइंस हैं या जो पेट्रोलियम उत्पादक है वहां से बड़े पैमाने पर मीथेन गैस रिसाव होता है। ठीक है, यह गैस ग्रीन हाउस गैस का तो उत्सर्जन करती ही करती है, इसे प्रमुख जो है एक और कारण के कारण इसे जो है इसे इसको गंभीर है, क्योंकि जो ओजोन के सॉरी मीथेन के कारण सतह पे जो है ओजोन गैस का जो है फॉर्मेशन होता है और इस ओजोन गैस के फॉर्मेशन के कारण जो है एक आंकड़े बताते हैं कि हर साल लगभग 10 लाख लोगों की जान समय से पहले हो जाती है। ऐसे में ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को देखते हुए या ओजोन गैस के फॉर्मेशन और उसके आंकड़ों को देखते हुए निश्चित रूप से मीथेन गैस के को कटौती करना या उस उसके उत्सर्जन पे रोक लगाना महत्वपूर्ण हो जाता है। और ऐसे में जो है कहीं ना कहीं मीथेनसैट उपग्रह महत्वपूर्ण हो जाता है। क्या करने के लिए कि पहले उसको ट्रैक करना है और उसके बारे में मापन करना है। ठीक है, तो देखिए मीथेनसैट उपग्रह का महत्व देखिए तो मीथेनसैट उपग्रह का उद्देश्य क्या है? मीथेन उत्सर्जन में कटौती के लक्ष्य को प्राप्त करने में मदद करना है। ठीक है, और इसका देखिए इसका प्रक्षेपण ऐसे समय हुआ है जब दुनिया अधिक कठोर मीथेन प्रबंधन नीतियों पर क्या कर रही है, लागू कर रही है। और जब अभी कॉप 28 का सम्मेलन अबू धाबी में हुआ था तो बहुत बड़ा दबाव था कि खासतौर से विकसित देशों का कि मीथेन गैस के उत्सर्जन को कम किया जाए। हालांकि भारत के प्रभाव दबाव स्वरूप और उसमें फिर चीन भी शामिल हो गया, मीथेन गैस के उत्सर्जन को जो है के लेकर कोई बाध्यता नहीं बनी। फिर भी 150 से ज्यादा देशों ने जो है 2030 तक अपने सामूहिक मीथेन उत्सर्जन को 2020 के स्तर से कम से कम 30% कम करने के लिए जो है वैश्विक मीथेन प्रतिज्ञा ली है। और ऐसे में जो है कहीं ना कहीं उसको जांचने के लिए कि वो हो रहा है कि केवल प्रतिज्ञा ही ली रही है, ये उपग्रह एक मदद कर सकता है। ठीक है, और यह उपग्रह सबसे बड़ी बात है कि एक पारदर्शिता की नए युग की शुरुआत भी करेगा, क्योंकि इसका सार्वजनिक रूप से उपलब्ध डेटा जिस तक दुनिया में कोई भी पहुंच सकता है, सरकारों और निगमों द्वारा की गई कार्रवाइयों पर जांच करने के लिए आम लोगों के लिए उपलब्ध होगी। इसलिए देखिए MethaneSAT उपग्रह का महत्व है। इसकी क्या विशेषताएं हैं, क्यों ये और जो उपग्रह है, जैसे बताया ना कि और भी उपग्रह है लेकिन उससे ये बेहतर है, तो उसमें जो बेहतर होने के कारण कि जो इसमें लगे हुए संयंत्र हैं या जो उसके उपकरण हैं, वह एक तो जैसे देखिए पहले जो ऐतिहासिक रूप से मीथेन उत्सर्जन के स्रोत पर नजर रखना और उन्हें मापना काफी चुनौतीपूर्ण रहा है, क्योंकि कुछ उपग्रह उच्च रिजोल्यूशन डेटा प्रदान कर सकते हैं लेकिन वह केवल विशिष्ट पूर्व लक्षित साइटों को ही स्कैन करते हैं। यानी कुछ उपग्रह हैं जो डेटा तो अच्छा दे सकते हैं रिजोल्यूशन वाले, लेकिन वो कुछ विशेष साइट पे ही देते हैं और बाकी डेटा को उनके पास सोचना नहीं है। और इसीलिए AIA अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी की रिपोर्ट के अनुसार इस विसंगति के ही कारण वैश्विक मीथेन उत्सर्जन राष्ट्रीय सरकारों द्वारा रिपीट गए स्तरों से लगभग 70% अधिक है। यानी जो सरकारें रिपोर्ट कर रही है कि हमने इतना मीथेन का उत्सर्जन किया उतना किया, उससे 70% ज्यादा जो है रिपोर्ट जो है मीथेन का उत्सर्जन हो रहा है, क्योंकि मीथेन का सही चीजों पे नजर रखना ठीक नहीं है, उचित नहीं हो पा रहा है। इस समस्या को MethaneSAT ठीक करेगा। कैसे ठीक करेगा? क्योंकि इसमें जो है MethaneSAT में उच्च रिजोल्यूशन वाला इंफ्रारेड सेंसर तो है ही है, ये एक स्पेक्ट्रोमीटर सुसज्जित भी है, और इससे जो ये कमी रहेगी, एक तो उच्च रेजोल्यूशन इंफ्रारेड सेंसर है जो सटीक रूप से उसके आंकड़े करेगा, और जिसको इसका जो व्यू है 200 किलोमीटर बाई 200 किलोमीटर, यानी देखा जाए तो ये करीब 40,000 जो है वर्ग किलोमीटर का एरिया जो है कवर करता है, और ये पृथ्वी का 15 चक्कर लगाता रहता है। इस बड़े पैमाने पे इसके द्वारा जो है ढेर सारे, जैसे देखा गया है ना कि 300 से ज्यादा जो है स्रोत इसको देखा जा रहा है, और बड़े पैमाने के कारण जो हॉट स्पॉट है, यानी कोई विशेष क्षेत्र विशेष अगर वो मीथेन उत्सर्जन हॉट स्पॉट है तो वहां पे इसको नजर रखी जा सकती है। साथ ही में इसके डेटा को विश्लेषण किया जाएगा गूगल द्वारा विकसित क्लाउड कंप्यूटिंग और artificial intelligence तकनीक का उपयोग करके किया जाएगा, और यह डेटा गूगल के अर्थ इंजन प्लेटफॉर्म के माध्यम से सार्वजनिक कर दिया जाएगा कि आम लोग भी इसे देख के जान सकते हैं कि कितना कहाँ उत्सर्जन हो रहा है, उत्सर्जन के लेकर क्या स्थिति है। ठीक है, तो ये रहा उत्थन जो है MethaneSAT के उपग्रह का विशेषताएं, उसका महत्व और मीथेन गैस की चुनौतियां जिसको दूर करने के लिए ये लाया गया है। ठीक है, अगला जो हमारा न्यूज है वह है कि artificial intelligence, जैसे अभी इसी में देखा कि जो है गूगल क्लाउड और artificial intelligence का प्रयोग करके मीथेन के उत्सर्जन को जानना है, वैसे हम बहुत सारी समस्याओं को कहीं ना कहीं अपने artificial intelligence के द्वारा जो है हमें लगता है कि वो हल हो सकती है, उसमें पर्यावरण की भी समस्या है, लेकिन अभी जो हमारा artificial intelligence जिस तरह की प्रौद्योगिकी का प्रयोग कर रहा है उससे बड़ी मात्रा में जो है उसका जो है उसको ऊर्जा की जरूरत पड़ती है, जिसके कारण artificial intelligence की जो प्रौद्योगिकी है, जो कोई भी किसी भी कोई पर्टिकुलर जैसे चैट ओपन एआई का जो फेमस चैट जीपीटी का ही है, उसका उसका कार्बन फुटप्रिंट काफी बड़ा है और उसके और भी बड़े होने की संभावना है। अभी देखेंगे कि क्यों है। और लेकिन लेखक बताते हैं, जो द Hindu का ही ये रिपोर्ट है कि बताते हैं कि अगर हम कुछ प्रौद्योगिकी है जैसे जो अभी चल रही है उससे अलग अगर कुछ और प्रौद्योगिकी है, खासतौर से वो प्रौद्योगिकी किस पे है, मानव मस्तिष्क जिस तरह से काम करता है, अगर उस प्रौद्योगिकी पर हम शिफ्ट होना शुरू हो जाए या हम उस प्रौद्योगिकी को अपना ले जो अभी नहीं हो पा रहा है, यानी और आगे के एडवांस चरण को अपना लेंगे, तो निश्चित रूप से जो इसका फुटप्रिंट है वो काफी हद तक कम हो सकता है। बाकी artificial intelligence तो जो काम देगी ही वो करेगी ही करेगी। ठीक है, तो आइए चलिए देखते हैं कि मुद्दा क्या है। मुद्दा यह है कि कृत्रिम बुद्धिमत्ता की विशाल जो है ये विशाल समस्या समाधान है, ये तो है ही है, लेकिन एआई मॉडल की ऊर्जा जरूरतों पर भी विचार करते हैं तो यह स्पष्ट हो जाता है कि प्रौद्योगिकी समाधान के रूप में जलवायु समस्या का भी उतना हिस्सा है। कैसे हिस्सा है इसको अगर देखा जाए तो देखिए, एआई के से उत्सर्जन का बड़ा हिस्सा इससे जुड़ी बुनियादी ढांचे से आता है, यानी जो इंफ्रास्ट्रक्चर इसके लिए प्रयोग किया जाता है, इंफ्रास्ट्रक्चर यानी जहां पे डेटा का स्टोरेज किया जाता है और जहां पे डेटा के स्टोरेज के दौरान जो artificial intelligence है उसके लर्निंग को लेकर जो प्र, जो प्रक्रिया अपनाई जाती है उसमें आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क होता है और उसके लर्निंग होती है, ये दो चीजें होती हैं जिनके कारण जो डेटा केंद्रों के निर्माण और संचालन में बनाए रखने के लिए आवश्यक बड़ी मात्रा में जानकारी संभालते हैं। और देखिए ओपन एआई में जीपीटी थ्री के प्रशिक्षण के दौरान ही 502 metric ton carbon di carbon ton carbon dioxide का उत्सर्जन हुआ था, और जो एक वर्ष तक 112 पेट्रोल चालित कारों यानी 112 पेट्रोल से चालित कार एक, एक वर्ष में जितना उत्सर्जन करेंगे उतना ओपन एआई का चैट जीपीटी थ्री का जो प्लेटफॉर्म था उसके प्रशिक्षण के दौरान खर्च हुआ है। और प्रतिवर्ष भी ये 8.4 टन कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन कर रहा है।
और ये वो है जो अभी शुरुआती चरण में, अभी देखेंगे प्रौद्योगिकी जब बताने लगेंगे तभी देखेंगे कि ये अभी शुरुआती चरण में है और जैसे जैसे ये इसको और ज्यादा बेहतर बनता जाएगा, इसकी जो प्रोसेसिंग पावर या उसके जो, जो डेटा है उसकी संख्या बढ़ी जाएगी और लार्ज लैंग्वेज मॉडल के पैरामीटर के स्तर पर ये सीखने लगेगा। अगर जिस प्रौद्योगिकी पर चल रहा है इसी प्रौद्योगिकी पर ये चलता रहा तो ये समस्या और बढ़ती जाएगी। और ये तो सिर्फ चैट जीपीटी के बारे में है, ऐसे बहुत सारे हम artificial intelligence को भविष्य में लाना चाहते हैं और हम मानते हैं कि वो चौथी क्रांति, पांचवी क्रांति होगी, औद्योगिक क्रांति, निश्चित रूप से उसका उपयोग है। लेकिन उससे जुड़ी हुई ये समस्या को भी अगर हम आज ध्यान नहीं देंगे कि ये कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन या बहुत ज्यादा ऊर्जा ले रहा है, अगर उसको भी नहीं समझेंगे, अगर हम उसको दूर करने की कोशिश आज नहीं की करेंगे तो ये बहुत बड़ी मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड को भी बढ़ा सकता है। ठीक है, तो ये कह रहे हैं कि देखिए इस मॉडल की बढ़ती व्यापकता और जटिलता के साथ साथ ये प्रवृत्ति जारी रहेगी, जिससे संभावित रूप से एआई को CO2 उत्सर्जन में महत्वपूर्ण योगदानकर्ता बना दिया जाएगा अगर हम ये ध्यान न रखें। लेकिन एआई के कार्बन फुटप्रिंट को कम करने में उपयोगी प्रौद्योगिकी, ये बताते हैं कि अगर जो प्रौद्योगिकी है, लेकिन कुछ प्रौद्योगिकी है, कुछ टेक्नोलॉजी है, अगर हम जिसका उपयोग करें, यहाँ पे ये दो प्रौद्योगिकी के बारे में बात करती हैं, अगर हम उसका उपयोग करें तो हम इसके कार्बन फुटप्रिंट को घटा सकते हैं। यानी ये जो ऊर्जा अभी उपभोग कर रहा है उसके, उसको जो संसाधित करने के लिए जो एनर्जी चाहिए होती है उसको हम कम कर सकते हैं। इससे एक फायदा तो ये होगा कि ये जो है कार्बन उत्सर्जन कम करेगा, दूसरे इसका इस्तेमाल हम वहां भी कर सकते हैं जहां कम ऊर्जा चाहिए, जैसे कि स्पेस में कर सकते हैं, जैसे कि हो सकता है दूसरे ग्रह पे जाना हो तो यहाँ पे तो ढेर सारे कोयला और न्यूक्लियर और सोलर बहुत पावर प्लांट है, यहाँ तो चलो ऊर्जा अगर जरूरत भी पड़ती है तो ठीक है, लेकिन स्पेस में तो उतनी ऊर्जा होती नहीं है, किसी दूसरे ग्रह पे या अंतरिक्ष स्टेशन में तो उतनी ऊर्जा होती नहीं है, तो वहां के लिए भी जरूरी है कि हमें ऐसी प्रौद्योगिकी की तरफ चलना चाहिए जो ऊर्जा इफिशियंट हो। ठीक है, तो हमें क्या है, इसको कम करने के लिए क्या चाहिए, ऊर्जा इफिशियंट प्रौद्योगिकी चाहिए। देखिए अभी जो एआई सिस्टम हम यूज करते हैं, जो एआई सिस्टम है वो कैसे बनते हैं, तो इसमें से विशेष रूप से जो है इसके विभिन्न तकनीकी दृष्टिकोण इसे कार्बन पदचिह्न को कम करने में मदद कर सकते हैं। देखिए एआई प्रणाली के जीवन काल के दो चरण होते हैं। ठीक है, अभी देखेंगे दोनों प्रौद्योगिकियों को, पहले उसके जीवन चरण को देख लिया जाए। पहला होता है कि एक प्रशिक्षण होता है और दूसरा होता है इन्फरेंस, यानी अनुमान या कल्पना, लर्निंग एंड इन्फरेंस।
जैसे जो artificial intelligence होता है वह पहले उस सीखता है, उसको डेटा दी जाती है, सूचनाएं दी जाती है, आंकड़े दी जाती है, बड़े पैमाने पर डेटा दी जाती है, जिससे वो सीखता है। और सीखने के बाद जब उसे कोई अनदेखी चीज आती है तो उसके आधार पे वो अनुमान करता है, जिसे इन्फरेंस कहते हैं। यही दो प्रक्रियाएं जो है एआई प्रणाली में काम करती है। ठीक है, तो इस सीखने के दौरान ही प्रशिक्षण में बहुत ज्यादा डेटा, बहुत ज्यादा ऊर्जा कंज्यूम होती है, क्योंकि उसमें जो प्रौद्योगिकी प्रयोग की जाती है वह है अभी जो है आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क और लर्निंग की जो प्रोसेस है। इसमें यह कहा गया है कि अगर हम इसके लिए दो प्रौद्योगिकियां इस्तेमाल कर दें, spike neural network S N N और life long learning L L, इस दो प्रौद्योगिकियों का अगर हम प्रयोग कर दें तो हमारा जो artificial intelligence सिस्टम है वह बेहतर हो जाएगा, बेहतर इफिशियंट हो जाएगा, ऊर्जा कुशल के कुशलता के रूप में भी और काम करने को तो लेकर होगा ही होगा। तो अभी हम काम करने वाले पे न ध्यान दें, अभी सिर्फ यहाँ पे हम ध्यान देंगे कि ऊर्जा कुशल कैसे हो जाएगा। तो आइए देखते हैं स्पाइक न्यूरल नेटवर्क क्या होता है, प्रौद्योगिकी, स्पाइक न्यूरल नेटवर्क प्रौद्योगिकी। देखिए न्यूरल नेटवर्क जैसे artificial intelligence थोड़ा बहुत जानते होंगे, तो हमने हमने भी पढ़ाया है जब योजना पढ़ा रहे थे। तो artificial intelligence काम कैसे करता है कि जो चीजें नहीं रहती है उसको सामने लाता है। हमारा दिमाग जैसे नई नई चीजें लाता है वैसे वो भी लाता है, उसको जनरेटिव एआई बोलते हैं। उसके दौरान वह सीखता है, सीखने के दौरान वो लर्निंग करता है। मशीन लर्निंग मानी मशीन की लर्निंग होती है, जैसे हम सीखते हैं वैसे वो मशीन की लर्निंग होती है, मशीन सीखती है। और मशीन सीखने के दौरान उसको कुछ आंकड़े दिए जाते हैं और उस आंकड़े में पैरामीटर्स, बड़े पैमाने पर आंकड़े या बड़ी भाषाएं भी दी जाती है, और उसको एक न्यूरॉन्स लेवल बोलते हैं कि जैसे हमारा दिमाग होता है ना, कई सारे न्यूरॉन्स से, वैसे ही उसको कई सारे लेयर के न्यूरॉन्स होते हैं जो उसमें सीखते हैं। तो अभी जो आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क प्रयोग किया जाता है वो डेसिमल सिस्टम पे काम करता है, यानी हर बार गुणा भाग जैसे अभी नॉर्मली हम कर रहे हैं, हर एक एक करके एक एक करके चीजें करता है। जबकि हमारा दिमाग जो है वह इस जो हमारे दिमाग में भी न्यूरॉन इसी तरह से करता है, सभी से कॉन्ट्रैक्ट करता है, लेकिन वो हमेशा एक्टिव नहीं रहता। उसमें जब कोई चीज स्पाइक करती है तभी वो चीजें एक्टिव होती है, फिर वो फिर अपने आप जो है वो पड़ा रहता है, शांत होता है। ये जो ए एन एन है यानी आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क जो अभी प्रयोग किया जाता है वो डेसिमल सिस्टम पे काम करने के दौरान उसे बार-बार काम करने की जरूरत पड़ती है, इसलिए उसे बार-बार ऊर्जा की जरूरत पड़ती है। और जितना बड़ा लैंग्वेज होगा उतना ज्यादा उसको प्रोसेसिंग करनी पड़ती है, उतना ज्यादा बार उसको अध्ययन करना पड़ता है, काम करना पड़ता है, जिससे क्या होता है कि ऊर्जा बहुत ज्यादा खर्च होती है। अगर हम उसको स्पाइक न्यूरल नेटवर्क पे यानी एक्चुअली में जैसे दिमाग काम करता है उस तरह से डेवलप कर दें, उसके जो आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क है उसको स्पाइक आधार पे कर दिया जाए कि वो काम तो करे, उसके पास टाइम डिवाइड हो जाए कि टाइम के आधार पे, यानी वो टाइम होती है, जब कोई चीज उस समय पे आए तभी वो काम करे, वरना वो क्या करे, शांत पड़ा रहे। ऐसे स्थिति में जो है जब वो शांत पड़ा रहेगा तो जीरो ऊर्जा लेगा, तो जब उसे जरूरत होगी तब उसे ऊर्जा लिया जाएगा और जब जरूरत नहीं होगी तब तक वो जानकारी रखते हुए भी शांत पड़ा रहेगा। ऐसे में बहुत बड़ा मात्रा में जो है एक तो इसकी क्षमता बढ़ाई जा सकती है और बहुत बड़ी मात्रा में ऊर्जा भी बचाई जा सकती है। और अनुमान है कि अगर जो अभी जैसे एआरएन की तुलना में जो है अगर हम स्पाइक न्यूरल नेटवर्क प्रयोग करते हैं तो ये 280 गुना अधिक ऊर्जा कुशल हो जाएगा। यानी अगर हम अभी जो नेटवर्क प्रयोग कर रहे हैं उसके एक बटा दो सौ अस्सी गुना में ही हम एस एन एन का प्रयोग करके उसी artificial intelligence को, उसी क्षमता को प्राप्त कर सकते हैं और बल्कि इससे ज्यादा कर सकते हैं, जिसकी अभी चूंकि वो काम चल ही रहा है इसलिए ये है कि उसी क्षमता के लिए हम एक सौ अस्सी, दो सौ अस्सी गुना यानी एक बटा दो सौ अस्सी गुना कम ऊर्जा हमें खपत करने की जरूरत होगी। यानी सेम काम हम एक सौ, एक, एक बटा दो सौ अस्सी गुना यानी काफी ज्यादा हम अपने ऊर्जा संसाधन को भी बचा सकते हैं। तो पर्यावरण, इसका कार्बन फुटप्रिंट भी कम हो जाएगा और ये ऐसे जगहों पर भी इस्तेमाल कर दिया जाएगा जहां पे ऊर्जा की उतनी जरूरत, उतनी, उतनी आपूर्ति नहीं है। दूसरे एक और जो चीज है वो है लाइफ लॉन्ग लर्निंग प्रौद्योगिकी। अभी देखिए जो ये ए एन एन काम करता है यानी आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क जो काम करता है वो क्या करता है कि जैसे कोई चीज उसको दिया गया तो उसको सीखेगा और सीखने के बाद फिर अगर दूसरी चीज दी जाती है तो वो जो पहले का सीखा हुआ होता है उसको भुला के फिर से वो अध्ययन करने लगता है, करता है। जैसे गजनी में था ना, हर बार वो भूल जाता था, उसको हर बार फिर से अपनी चीजों को रिकॉल करके वो सारी चीजें करनी रहती थी। जब तक, जबकि हमारा दिमाग क्या करता है कि एक बार भूल जाती, एक बार हमने चीजें कोई सीखी तो वो कहीं ना कहीं स्मृति में पड़ी रहती है, हमेशा लाइफ लॉन्ग नहीं, कुछ चीजें लाइफ लॉन्ग भी रहती है और बार बार, जैसे एक बार आपने सांप देखा, उसको पता है कि काटेगा, या आग देखा जल गया, अब हमारे दिमाग को पता है कि बार बार हमको ये नहीं उसको जलने की जरूरत है। इसी तरह से जो अगर हम लाइफ लॉन्ग लर्निंग प्रौद्योगिकी भी अगर आ जाए कि एक बार उसको सिखा दो तो वो हमेशा लाइफ लॉन्ग उसको याददाश्त रहे, अगर इस पे डेवलप कर दिया जाए जिसको लाइफ लॉन्ग लर्निंग टेक्नोलॉजी बोलते हैं, अगर artificial intelligence को इसको इस्तेमाल कर दिया जाए तो बहुत सारा जो उसको ना हर बार नई चीजें सीखने के लिए जो मेहनत करनी पड़ती है, जैसे सोचो हर बार आपको मेहनत करना पड़े, कोई चीज सीख रहे हो फिर दोबारा हो तो फिर उसको सीखो, फिर दोबारा हो तो फिर उसको सीखो। ऐसे में क्या होता है, जैसे अब थोड़ा सा उदाहरण अजीब सा है लेकिन समझ लीजिए कि जैसे आप कोई खाना घर पे बनाते हैं तो हर बार सब्जी काटते हैं, हर बार प्याज काटते हैं, मसाला बनाते हैं, तैयार करते हैं, सब कुछ होता है, टाइम लगता है।
होटल पे चले जाइए, क्या करते हैं, वो सब मसाला पहले से ही तैयार रहता है, जो चीज़ कहो उसको वो मसाला मिलाते हैं, बना के दे देते हैं, जल्दी हो जाता है। कैसे जल्दी हो जाता है? उनकी ज़्यादातर चीज़ें तैयार रहती हैं। ऐसे ही जो लाइफ लॉन्ग लर्निंग होती है, दिमाग ऐसे ही काम करता है, ज़्यादातर सूचनाएं इसके पास पहले से ही स्टोर रहती है और जरा से भी सूचनाएं जाती तो पुरानी सूचनाएं ताज़ा हो जाती है और उसी पर हम काम करने लगते हैं। और artificial intelligence भी अगर इसी पर काम करे, बार बार स्क्रैच से या बार बार शुरू से शुरू न करे गजनी की तरह, तो निश्चित रूप से बहुत ऊर्जा बचाई जा सकती है। तो ये जो आज के हिंदू में था ये कि यही है कि artificial intelligence तो हमें मदद कर सकता है, लेकिन जो अभी प्रौद्योगिकी प्रयोग कर रहा है उसमें भी दो प्रौद्योगिकियां हैं, अगर जिसका इस्तेमाल कर सकते हैं तो थोड़ा सा जो है ऊर्जा बचाई जा सकती है। ठीक है, देखिए ये एक तो वैसे भी आर्टि प्रौद्योगिकी टफ होता है, उसमें से artificial intelligence तो और भी टफ होता है, उसमें से भी ये स्पाइक न्यूरल नेटवर्क और जो है लाइफ लॉन्ग लर्निंग, लेकिन अब चूंकि दिया है, हमारा काम है पढ़ाना, तो हमने आपको बता दिया है और आप इसका जो पीडीएफ भी आपको मिल ही जाएगा। ठीक है, आइए देखते हैं पंजाब हिमाचल के बीच विवादित शानन जल विद्युत परियोजना। ये ये परियोजना है, ये विवादित है। आ, विवादित क्यों है? क्योंकि ये हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले में स्थित है और इसका जो बिजली सप्लाई जो है ये स्थित है हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले में, लेकिन इसका उपयोग जो है कौन करता है, इसके जो बिजली जनरेशन का उपयोग कौन करता है, पंजाब सरकार करती है, यानी पंजाब राज्य है। और चल ही रहा था ये चीजें, एक मार्च को इसका जो है, बल्कि दो, हाँ एक मार्च को ये परियोजना जो है जब दी गई थी, जब जब चालू हुई थी तो निन्यानवे साल की लीज पर दी गई थी और उसका लीज समाप्त हो रहा था एक तारीख को, यानी दो तारीख को। तो उसको पहले ही केंद्र सरकार ने जो है एक अस्थायी निषेधाज्ञा कर दिया, यानी उस पर रोक लगा दी कि हरि हिमाचल सरकार इस पर कोई आगे कार्रवाई न करे, और पंजाब सरकार जो है सुप्रीम कोर्ट में चली गई है। और ये कहीं ना एक मुद्दा है क्योंकि हिमाचल सरकार कहती है कि वो उसका है और पंजाब सरकार इस पर ध्यान नहीं दे रही। तो आइए थोड़ा सा इसको हम समझते हैं, मामला क्या है। तो देखिए, केंद्र सरकार ने एक मार्च को आदेश दिया कि शानन जल विद्युत परियोजना पर यथास्थिति बनाई रखी जाए, जिस पर पंजाब और हिमाचल प्रदेश में प्रतिस्पर्धी दावे किए हैं। यानी हिमाचल अपना मान रहा है, पंजाब अपना मान रहा है, क्यों कर रहा है वो अभी आगे नीचे हम देखेंगे। ठीक है, यह परियोजना पर 1900 साल पुरानी लीज 2 मार्च 2024 में खत्म होने जा रही थी और इसके तहत हिमाचल प्रदेश और पंजाब के बीच इसके स्वामित्व और नियंत्रण को लेकर एक विवाद पैदा हो गया था। उसके पहले ही एक तारीख को केंद्र सरकार ने जो है इस पे अस्थायी रोक लगा दी कि जो जैसे है वो तब तक चलती रहेगी। ठीक है, उल्लेखनीय है कि जो शानन जल विद्युत परियोजना हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले में स्थित है और 110 मेगावाट की बिजली परियोजना है, जिसे 1932 में कमीशन किया गया था। 25 से बननी शुरू हुई थी और 32 में कमीशन किया गया था और वर्तमान में ये पंजाब राज्य के नियंत्रण में हिमाचल प्रदेश के मंडी में है।
1932 में बना था और पंजाब के नियंत्रण में है। कैसे है तो उसको जरा समझें कि पंजाब अपना दावा क्यों कर रहा है, क्योंकि ये आजादी के पहले जब ये परियोजना बनी थी तो ये पंजाब को और दिल्ली को पानी आपूर्ति करती थी, ठीक है, और बिजली भी आपूर्ति करती थी। ये जब बना था तो पंजाब था, हिमाचल तो था नहीं, पंजाब था और दिल्ली था, दिल्ली को देता था। और जब विभाजन हुआ तो ये लाहौर को पानी देना और बिजली देना बंद कर दिया गया था, लेकिन पंजाब को देता गया। और बाद में जब उन्नीस सौ छियासठ में राज्यों का पुनर्गठन होता है, पंजाब और हरियाणा में बांटा जाता है और हिमाचल प्रदेश को जो है वो केंद्र शासित प्रदेश बना दिया जाता है, तो ये इसका स्वामित्व किसके पास चला जाता है? केंद्र सरकार ने इसका स्वामित्व पंजाब को दे देते हैं, क्योंकि वो जो पंजाब था अब वो दो पार्ट में, पंजाब, हरियाणा और हिमाचल प्रदेश में, जो कि हिमाचल प्रदेश केंद्र शासित था तो इसने पंजाब को दे दिया था। बाद में हिमाचल प्रदेश राज्य भी बन गया। तो अब वो चीजें चलती रही, विवाद होता रहा, लेकिन इसको आगे टालते टालते एक मार्च को ये निन्यानवे साल की लीज पूरी हो रही थी। और इसका विरोध वहां पे, अब चूंकि ये होता है ना कि किसी भी राज्य की कोई संसाधन है और पहाड़ी राज्य है, उनके पास वैसे भी बहुत कम संसाधन होते हैं, नदियां ही उनकी मेन, नदी और नदी जल ही मेन संसाधन होते हैं जिसके जरूरत वो जल विद्युत और इस तरह का उपयोग कर सकते हैं। तो ये है कि वहां का उपयोग जो है हिमाचल को नहीं मिल पा रहा है। तो जब लीज खत्म हुई तो हिमाचल सरकार ने जो है कहा कि अब वो हमारे स्वामित्व में है। और पंजाब का कहना है कि जो ये एक्ट है, पुनर्गठन एक्ट, यानी सिंचाई और ऊर्जा मंत्रालय द्वारा एक मई उन्नीस सौ सड़सठ को जो केंद्रीय अधिसूचना जारी की थी वह उसके अधिकार क्षेत्र में है। और ऐसे में परियोजना पर जो है कहा जा रहा है कि पंजाब का कानूनी नियंत्रण उन्नीस सौ सड़सठ की अधिसूचना के साथ बढ़े जाए, पंजाब पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ साठ के प्रावधानों के तहत है। ऐसे में पंजाब कह रहा है कि वो उसका है और हिमाचल सरकार कह रही है कि परियोजना खराब स्थिति में है क्योंकि पंजाब सरकार इसकी मरम्मत या रखरखाव नहीं कर रही है और उसके होने वाले लाभ को ही सिर्फ ले रही है। जैसे इसमें देखा गया कि इस पे मंथली इनकम 80 लाख बिजली का बिल आता, 80 लाख के आसपास का रेवेन्यू आता है और 40 लाख भी खर्चा नहीं हो रही है, न कोई नया नियुक्ति कर रही है, न नया निर्माण कार्य कर रही है, लेकिन उसका लाभ पंजाब सरकार ले रही है। ठीक है, तो ऐसे में जो है पंजाब सरकार ने सर्वोच्च न्यायालय में एक याचिका भी दायर कर रखी है और उसने कहा है कि याचिका में, देखिए सुप्रीम कोर्ट में क्यों याचिका दायर की, क्योंकि जब भी मामले केंद्र और राज्य के, एक राज्य के दूसरे राज्य के, एक राज्य के एक से अधिक राज्यों के बीच का होता है तो वो मामला कहाँ केवल और केवल कहाँ जाया जाता है, सुप्रीम कोर्ट में। ये उसकी प्राथमिक अधिकारिता होती है या मूल अधिकारिता होती है, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट की। तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट में गया और पंजाब में तर्क दिया है कि वह शानन पावर हाउस प्रोजेक्ट का मालिक है, उस पर उसका वैध कब्जा है, जिसकी सभी संपत्तियां वर्तमान में Punjab state power corporation limited के तहत पंजाब सरकार के नियंत्रण में है। और पंजाब सरकार ने कहा है कि हिमाचल प्रदेश सरकार को परियोजना के वैध शांतिपूर्ण कब्जे और सुचारू कामकाज में खलल डालने से रोकने के लिए परमानेंट स्टे ऑर्डर दिया जाए। ठीक है, तो अब ये मामला है कि पंजाब को एक, एक परियोजना है जो हिमाचल प्रदेश में लगाई गई थी, आज़ादी के पहले लगाई गई थी, और वो पंजाब को और दिल्ली को पानी देती थी, बिजली देती थी। बाद में जब पंजाब था तो पंजाब का ही था, लेकिन जब पंजाब का पुनर्गठन हुआ तो हिमाचल प्रदेश चूंकि केंद्र शासित प्रदेश था, इसलिए उस परियोजना को केंद्र सरकार ने पंजाब के स्वामित्व में दे दिया था। और चूंकि ये निन्यानवे साल की परियोजना थी जिसका लीज खत्म हुआ है, दो मार्च को खत्म हो रहा था, ऐसे में हिमाचल प्रदेश हिमाचल प्रदेश का कहना था, हिमाचल सरकार का कहना था कि ये परियोजना हमारी है, लीज खत्म हो गई है, ये हमारे संसाधन या हमारे क्षेत्र में पड़ती है, ये हमें दिया जाए। और पंजाब कह रही है कि चूंकि एक कानून के तहत, एक अधिसूचना के तहत ये उसके स्वामित्व में आती है, इसलिए उसकी है और हिमाचल सरकार को रोका जाए। अब ये मामला आ, सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है। हालांकि चूंकि सुप्रीम कोर्ट के पहले मामला विवाद न बढ़े, इसलिए केंद्र सरकार ने इस मामले में एक स्था-, एक अस्थायी निषेधाज्ञा यानी स्टेटस को जारी कर दिया कि हिमाचल सरकार को कह दिया कि जो जैसा चल रहा है वैसा ही चलने दिया जाए, विद्युत उत्पादन ये सारी चीजें। और यह भी कह दिया कि यह आदेश जारी करना पूरी तरह से अंतरिम इंटरिम ऑर्डर है, इससे किसी का अधिकारता नहीं बनता है। और अब ये मामला या तो बातचीत के जरिए हल हो जाएगी या तो सुप्रीम कोर्ट जो निर्णय देगा उसके पर होगी। जहां तक हमें लगता है ये मामला जो है सुप्रीम कोर्ट बातचीत के जरिए ही हल कराने की कोशिश करता है, क्योंकि जहां पर नेचुरल रिसोर्सेज और इस तरह की चीज़ें होती हैं वह लोगों के भावनाओं से भी जुड़ी होती है और भावनाएं पॉलिटिकल अनरेस्ट और इस तरह से भी ख़त्म कर सकती है। ऐसे में अगर इसको म्यूचुअली अगर हल किया जाता है तो ज़्यादा बेहतर होती है। देखिए आगे क्या होता है, जैसा होगा हम आपको बताएंगे। बाकी आज इतना ही, नमस्कार।